तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए phenomenal guruji को, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello and welcome friends, you watching phenomenal Guruji channel. दोस्तों ये देख सकते हैं, ये है सैमसंग का गैलेक्सी M30s और यहाँ पर हमने एक वन यू आई 3.0 का फीचर लोड किया है। यानी कि आप देख सकते हैं यहाँ पर वन यू आई 3.0 का नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पर वर्क कर रहा है दोस्तों। तो काफ़ी अच्छा कस्टमाइजेशन हुआ है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं ये जो वन यू आई 3.0 का नोटिफिकेशन पैनल है जो कि वैसे ही फीचर आपको दे रहा है सेम टू सेम। और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ये फ्लेक्सिबल है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आपको जो है कस्टमाइजेशन वगैरह देखने को मिल जाते हैं। तो किस तरीके से आप इसे अप्लाई कर सकते हैं और अपने स्मार्टफोन को वन यू आई 3.0 के फीचर दे सकते हैं अगर आप कोई भी वन यू आई के वर्जन को यूज़ कर रहे हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं बहुत जल्द वन यू आई 3.0 का अपडेट आपको देखने को मिलने वाला है, लेकिन अभी आप चाहते हैं कि वन यू आई 3.0 के कुछ फीचर हम यूज़ करें, जैसे कि नोटिफिकेशन पैनल जो कि वैसा ही डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है, तो किस तरीके से दोस्तों यूज़ कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में हमारे आपको Telegram Group की लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर आपको एक ऐप का लिंक मिलेगा दोस्तों। उस ऐप को आप यहाँ पर इंस्टॉल कर लेंगे और इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आप उसे ओपन करेंगे। तो इस ऐप का नाम है वन शेड, जो कि काफ़ी अच्छी ऐप है दोस्तों। अगर आप इस ऐप को यूज़ करना चाहते हैं तो सिंपली आपको इसे ऑन करना होगा और ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको मिलता है लेआउट का ऑप्शन। सिंपली आप लेआउट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे एडिशनल फीचर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा फीचर दिए गए हैं। लेकिन अगर आपको इस तरीके का नोटिफिकेशन पैनल चाहिए तो उसके लिए आपको सिंपली इसे ऑन करना है और यहाँ पर आपको कलर का ऑप्शन मिलता है। कलर के ऑप्शन में यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे background type. Simply background type में आप लाइव ब्लर पर क्लिक करेंगे, ट्रांसपेरेंसी को आप 60 पर सेट करेंगे और ब्लर अमाउंट को आप 100 पर सेट करके ओके बटन पर प्रेस करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है बैकग्राउंड कलर का, सिलेक्ट कर लेंगे जो भी आप बैकग्राउंड कलर चाहते हैं तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट रखना है तो सिंपली आपको इसको यहाँ पर ज़ीरो पे कर देना है और यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नोटिफिकेशन बैकग्राउंड में जाएंगे और इसमें भी आपको ट्रांसपेरेंट सेट कर देना है और अप्लाई पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है एक्टिव टाइल कलर, तो यहाँ पर आप जो भी कलर सेट करना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर सकते हैं और सेट करने के बाद सिंपली आप अप्लाई पर क्लिक कर दीजिए। हम इसका कलर चेंज कर रहे हैं और अप्लाई पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरीके का आपको कलर देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आप वन यू आई के फीचर का यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे Telegram Group की लिंक मिल जाएगी, वहां से जाके आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।